Hello students, welcome to geometry school. तो बच्चों, मैं आपके सामने लेके आया हूँ नालंदा sainik school. जो नालंदा sainik school कहाँ पे है आपका? बिहार है। बिहार में उसकी ऑफिशियल कट ऑफ 2022 की क्या कट ऑफ रही थी, आरटीआई का जवाब आ गया, हमने कट ऑफ मंगा ली, सो that बच्चे क्लियर हो जाएं कि भाई क्या कट ऑफ थी और उनका जो ये अब डर है ई काउंसलिंग के बाद का, क्योंकि अभी ई काउंसलिंग होगी, ई काउंसलिंग में वो नालंदा बिहार को सेलेक्ट करेंगे, क्योंकि अब क्या हो रहा है इस बार भाई बच्चे फिर उसी अकॉर्डिंग आप सेलेक्ट कर लेना। मान के चलिए कि जो कट ऑफ है, cut off let us suppose last year 260 है और आपके नंबर बैठे हैं 250, तो why will you select Nalanda? तो अगर आपने नालंदा पहले ही सेलेक्ट कर लिया तो आप रह सकते हैं। तो इस कट ऑफ के बेस पे आपको ये क्लियर क्लियर आइडिया हो जाएगा कि आपको ये sainik school ई काउंसलिंग में पहली लिस्ट में रखना है कि नहीं, पहली प्रेफरेंस इसको देनी है नहीं, क्योंकि आपके मार्क्स भी आ चुके हैं, आपका स्कोर कार्ड भी आ गया, अब आपको पिछले साल की कट ऑफ भी पता चल जाएगी, तो साफ साफ हो जाएगा कि आपको कौन से नंबर पे इसको रखना है। क्लियर? तो ये मेरा मेन मकसद है कट ऑफ मंगवाने का। और ध्यान रखना बच्चों, ये ऑफिशियल है, आरटीआई का जवाब है, तो इसमें तो कोई शक नहीं रह जाएगा, अब तो कोई डाउट नहीं, एक्सपेक्टेड कुछ नहीं। सब्सक्राइब कर लो चैनल को, क्योंकि अभी सारी प्रोसेस हम लोग यहाँ पे देंगे और आपको जो भी इंफॉर्मेशन है वो सारी मिलेगी। क्लास 6 और 9, क्लास 6 और 9 दोनों की कट ऑफ है, बॉयज और गर्ल्स सब है, ठीक है। तो शेयर करना, लाइक करना और मुझे कमेंट बॉक्स में बताना कि आपको ये हमारे चैनल से कितनी मदद मिलती है, कितनी हेल्प मिलती है। Do you satisfy from our content we provide on YouTube, our website, जहां भी हम प्रोवाइड करते हैं, क्या आप उससे सहमत हो? तो ये सारी चीज़ें आपकी बहुत जरूरी है। आपने हमें बहुत सपोर्ट किया है, आगे भी हमारे स्टूडेंट्स हमें सपोर्ट करते रहेंगे। I am know very well, बहुत अच्छे बच्चे हैं सब। तो 25 सीट्स रैंकर बैच, जिन बच्चों के मार्क्स कम रह गए या बहुत ज़्यादा हैं या जो आगे बढ़ना चाहते हैं और भी जिनकी सफलता की भूख अभी शांत नहीं हुई है, जो बहुत भूखे हैं बच्चे हमारे पढ़ने के, आगे बढ़ने के भूख जिनकी बहुत है, तो वो इस भूख को रैंकर बैच से मिटाइए, RIMC में रैंक लाइए और वहाँ से आपकी और भी तरक्की होगी। नेक्स्ट ईयर के लिए जो अटेम्प्ट करेंगे, Sainik school toppers pro batch है, तो आप इसको ज्वाइन कर सकते हैं। और ये हमारा RMS rastriya military school के लिए हमारा अचीवर बैच है, आप इसको ज्वाइन कर सकते हैं। ये लाइव बैच है, ये हॉस्टल बैच नहीं है, ये लाइव बैच है। और निश्चय बैच हमारा यूपी sainik school के लिए हॉस्टल बैच, आप इसको ज्वाइन कर सकते हैं, लाइव क्लास ज्वाइन कर सकते हैं। तो बच्चों ये रहा नालंदा बिहार की जो कट ऑफ मंगवाई है, बॉयज और गर्ल्स ध्यान रखना दोनों हैं, ठीक है। ये आरटीआई का जवाब है। तो ये देखो sainik school नालंदा, नालंदा है पूरा। तो ये यहाँ पे क्लास 6 और क्लास 9 दोनों हैं, बॉयज और गर्ल्स दोनों हैं, गर्ल्स है बॉयज है। तो मैं इसको जूम आउट कर रहा हूँ, जूम आउट में आपको बिल्कुल क्लियर हो जाएगा क्या चक्कर है। आगे ही आपके सामने लो, तो देखते हैं बॉयज और गर्ल्स में। एससी होम स्टेट में 252, एससी अदर स्टेट में 152, एसटी होम स्टेट में 243। तो इसलिए वो जो बच्चे कहते हैं ना कि नहीं एसटी की तो बहुत नीचे चली जाएगी, देख लो भाई कितनी नीचे चली गई। एसटी होम स्टेट में 243 ही है, एसटी अदर स्टेट में 231, OBC home state 206, 266, OBC other state में देखो कितनी कम हो गई, ये ST से भी कम चली गई 127। Defence home state 249, defence other state 213, general home state 267 और जनरल अदर स्टेट 193। तो आप देख रहे हैं कई बार कितनी कम हो रही है, कितनी ज़्यादा, तो इसको आपको ध्यान में रख लेना है कि भाई कहाँ बैठ रहे हैं, लेकिन आप अपर लेवल को लेके चलना। Let us talk about girls. 248 home state, 222 other state SC category में, ST में 203, 200, OBC में 274। गर्ल्स देखो, गर्ल्स का कंपटीशन देख रहे हैं, बॉयज़ को भी फेल कर गई। 275 है, कहाँ 267 है। गर्ल्स के साथ तो मैं देख रहा हूँ बच्चियों को तो हमारे जैसे सरकार चाह रही है कि sainik school में जाए ही ना। 275, भाई इतना कंपटीशन, वैकेंसी बढ़ानी पड़ेगी क्योंकि गर्ल्स बहुत पढ़ भी रही हैं, वैकेंसी 10 रह जाती हैं, पड़ जाती हैं मुसीबत में। बच्चियाँ मेहनत तो बहुत कर रही है लेकिन वो मुसीबत में आ जाती हैं क्योंकि देखो अब 200 देख रहे कम है कहीं कभी, 200 से कहीं कम कट ऑफ है, सिर्फ यहाँ पे 200 से कम गई है, बाकी सब जगह 200 से ऊपर है। Can you imagine? तो गर्ल्स को कितना मुश्किल सामना करना पड़ रहा है, कितना कॉम्पिटिशन है गर्ल्स के लिए। जहां बॉयज 152 पे सेलेक्ट हो रहे हैं, 222, भाई बहुत मुश्किल है। तो देखो 127 का डबल हो गया भाई, 127 का डबल हो गया 254, ये हाल है। चलिए, तो ये इस तरह से सारी कट ऑफ को आप एनालिसिस कर लो पूरा। आप देखना, आप इस अंदाजे से लगाना जिसकी जो कैटेगरी है कि आपको नालंदा sainik school ई काउंसलिंग में चुनना बेहतर रहेगा या नहीं। ये कट ऑफ का एनालिसिस बहुत ज़रूरी है, बहुत ज़रूरी है ये। क्लियर? तो ध्यान से अपने मार्क्स को चेक कर लो। अब आते हैं 9th class में, 9th के बच्चों का देखते हैं क्या आया जवाब। 278 है भाई home state SC, 274 other state, ST home state 202, ST other state no vacancy, OBC 324, OBC 296, home 322, ये 322 डिफेंस अदर स्टेट 336 और 330। तो ये है ऑफिशियल कट ऑफ। अब 9th class के बच्चे भी यहाँ से अपने आप को मैच कर लेंगे। अब मुझे लगता है कोई डाउट नहीं रह गया है। सारे स्कूल्स की कट ऑफ मैं लेके आऊँगा आपको, ई काउंसलिंग तक जितनी भी स्कूल की कट ऑफ आ जाएंगी। तो आपको क्या करना है बच्चों, आपको फॉर्म जब ई काउंसलिंग भरेंगे तब भी मैं आपको स्पेशल लेके आऊँगा, कट ऑफ के साथ एनालिसिस ई काउंसलिंग में कराऊंगा, क्योंकि जब वो फॉर्म भरा जाएगा तो उसको हम कट ऑफ को साथ में लेंगे और सारा एनालिसिस करेंगे। तो जब हमारी वीडियो आ जाएगी, क्योंकि 6 से लेके 13 तारीख तक ई काउंसलिंग का फर्स्ट राउंड चलेगा, तो आप उस वीडियो को ध्यान रखना, बिना उसके मत करना, पता चला आपकी सारी मेहनत पे पानी फिर गया और रह गया आप, आपने गलत चॉइस चूज कर ली है। Sainik school, military school, RMC 100% selection की गारंटी देते हैं। हमारे हॉस्टल बैच को अगर ज्वाइन करते हैं आप, हमारे लाइव क्लास को भी ज्वाइन करिए, वहाँ से भी आपको बेस्ट एजुकेशन मिलेगी। आप हमारे हॉस्टल बैच को ज्वाइन करिए, वहाँ से बेस्ट एजुकेशन मिलेगी। निराशा बच्चों आपको कहीं नहीं मिलेगी।
ये हमारे ऑफिशियल नंबर है, इनसे आप कॉल करके कोई भी इंफॉर्मेशन आप ले सकते हैं, जो भी आपको अपने करियर वाइज चाहिए वो सारी इंफॉर्मेशन ले सकते हैं। सब्सक्राइब कर लो चैनल को, बेल आइकन पे क्लिक कर लो। हॉस्टल्स बैच चले हुए हैं और लाइव बैच ही चले हुए हैं, तो अभी से ज्वाइन कर लो। जिन बच्चों के मार्क्स बहुत कम रह गए हैं भाई, अब समय बर्बाद मत करो। जिन बच्चों की रैंक काफ़ी ज़्यादा है, 10,000 से ज़्यादा है और उनके पास री अटैम्प्ट का समय है, तो मैं तो सजेस्ट करूंगा री अटैम्प्ट के समय में आप वेस्ट मत करो, उसकी तैयारी में जुट जाओ बच्चों, ठीक है। तो चलिए, thank you, all the best.